आदि के शादि के लिए उसके मम्मी पापा रीया के घर जाते हैं। अरे कैसे कर दे शादि भाई साहाब, आपका बेटा तो अभी कुछ करता ही नहीं है। सुना है, आगे पढ़ाय करने के लिए शेहर भी जा रहा है। तबी तो भाई साहब हम चाहते हैं कि शहर जाने से पहली इसकी शादी करते और कमानी का क्या है हर कोई तो पढ़ लेकर कमाता ही है हाँ हाँ और गाओं का सबसे बड़ा मकान और सम्रित परिवार से है आदी मुझे तो समझ में ही नहीं आता इतनी जल्दी शादी रिया भी अभी पढ़ रही है इतनी अच्छी है वो पढ़ाय लिखाएं में कैसे शादी कर दू आप लोग थोड़ा समय दे आदी के माता पिता घर चले जाते हैं जहां आदी की पिता कहते हैं आरे भागयवान मुझे तो समझी नहीं आ रहा के तू क्यों इतनी जल्दी आदी की शादी करवाना चाहती है पढ़ लिख कर कमाई धमाई करने लायक हो जाए तो फिर कर देना शादी अरे आप चुप रहिए रिया जैसी लड़कियों के लिए शादी के रिष्टों की कमी है क्या इतनी सुन्दर संसकारी पढ़ी लिखी और अच्छी परवरिश वाली लड़की है वो मैं तो छोड़ी नहीं सकती ये रिष्टा किसी भी कीमत में बता दे रही हूँ रिया की शादी आदी से ना कराई न तो मैं जहर खा कर जान दे दूँगी पूरे गाउं में नाम है उन लोगों का नौकर चाकर कितने लगे हैं उनके घर में अरे मेरी बेटी तो राज करेगी राज और इस तरह ना चाहते हुए भी रिया की शादी आदी से हो जाती है अरे बेटी ये ले तेरी किताबे पढ़ाय बिलकुल ना चोड़ना तू तो मेरी गर्व करने वाली बहू है बड़ा नाम है तेरा गाउं में हाँ आखिर पसंद किसने किया है रिया को आदी के लिए आदी को गाउं के रिया इतनी पसंद नहीं होती है अरे यार तू तो बड़ा लक्की निकला रिया जैसे लड़की से तेरी शादी हो गई अरे लक्की की क्या बात है वो भी तो मेरे जैसे लड़की की बीवी बन कर किसमत वाली बनी है ना अरे अब तो तू रहे नहीं दे, ना तो दुखमाता है, ना यह पढ़ने में अच्छा है क्या है तुझ में बस पैसा और वो भी बगपका आदी को दोस्तों की बात पर बहुत गुसा आता है पता जी मैं शहर जाना चाहता हूँ अगे की पढ़ाई के लिए अरे बेटा लेकिन यहां की पढ़ाई तो पहले पूरी हो जाए नहीं नहीं अब मैं किसी भी हालत में शहर में ही रहकर पढ़ाई करूँगा रिया को आदी का ये व्यवार अजीब लगता है कि अचानक नई शादी के बाद आदी ऐसा क्यों बूल रहा है खेर आदी पढ़ाई के लिए शहर चला जाता है और रिया गाव में रहकर सास सुसुर की सेवा करती और बचे वक्त में पढ़ाई अर देखो दमाज जी तो शहर चले गए हमारी बेटी बिचारी अकेली रह गई उसे कुछ दिनों के लिए यहीं बुला लाओ ना रिया की मा रिया के ससुराल उसे लेने जाती है कि उसके साथ ससुर कहते हैं अर नहीं नहीं बेहन जी, हमारा मन तो रिया के बिना नहीं लगेगा हाँ मा, इनको तो शहर जाना ही था पढ़ाई के लिए, बस थोड़ा पहले चले गए मा खाली हाथ वापस आ जाती है आदे शहर में मन लगा कर पढ़ाई करता है और इंजिनियरिंग के लिए दाखिला ले लेता है तो वहीं रिया भी मे की पढ़ाई में प्रविश लेकर समाथ सेवा में मन लगाती है तुझे देख कर लगता है कि मैंने तेरे साथ ठीक नहीं किया बेटी शादी तो करवादी लेकिन पती का साथ नहीं मिला अरे तो क्या हुआ जैसे मैं अपने मापापा के साथ थी वैसे अब आप दोनों के साथ हूँ है ना सास खुश हो जाती है अरे सुनो वहू आदी लोट रहा है शहर से वो कला जाएगा तुम लोग तैयारी कर लो रिया ये सुनकर खुश हो जाती है वो सोच लेती है कि अब वो कुछ दिनों तक आदी के साथ कॉलिटी टाइम बिताएगी लेकिन जब आदी घर आता है तो उसके साथ होती है एक शहर के लड़की जो जिन्स और टॉप में होती है ये मेरी दोस्त है मेरे साथ रहेगी आदी उसे अपने मम्मी पापा से मिलवाता है लेकिन रिया से नहीं रिया सब के लिए खाना लगाती है अरे ये नौकरानी कितनी सुंदर है खाना भी अच्छा बनाया है अरे नहीं नहीं ये नौकरानी नहीं मेरी बहू यानि आदी की बीवी है ये सुनकर लड़की शान्त हो जाती है और आदी की तरफ देखने लगती है फिर वहाँ से चली जाती है अरे मा क्या जोरुती घर की कहानी बताने की देखा अब वो बुरा मान गई न वैसे भी मैं आप लोगों को बता देता हूँ मुझे रिया के साथ नहीं रहना मैं शिवाने से प्यार करता हूँ और उससे से शादी करूँगा मैं रिया को छोड़ रहा हूँ आदी ये बोल कर उस लड़की के साथ शहर चला जाता है रिया ये सब देखकर रोने लगती है अपने कमरे में चली जाती है जहाँ सास ससुर उसकी पीछे आते है हमें माफ कर दे बेटा वो दुनों उसकी सामने हाथ जोड़ते हैं आप लोग ऐसा क्यों बोल रहे हैं ये तो मेरी किस्मत थी पर अब मैंने सुचा है कि मैं भी आगे पढ़ाई करके आगे बढ़ूंगी रिया पढ़ाई लिखाई करके पूरे जिले की कलेक्टर बनती है आदी उसे छोड़कर शिवाने से शेहर में ही शादी कर लेता है फिर एक दिन रिया के सिसुराल में अरे बेटी रिया तुझसे मिलने कोई आया है कौन है मा हमें आपकी बभू के बारे में सब पता है मैं आप लोगों से अपने बेटे के लिए आपकी बभू का हाथ मांगने आई हूँ नाम कमा चुकी रिया की शादी उससे भी बड़े ओदे के सिट से हो रही होती है कि शादी वाले दिन आदी भी वहां आ जाता है अरे मा ये क्या हो रहा है तेरी हिम्मत कैसे हुई घर में घुसने की पूरे गाउं में हम लोगों की नाक कटा अकेला छोड़ गया था एक ने आया है मा वो लड़की ठीक नहीं निकली उसने मुझे धोखा दे दिया मा मैं रिया की किमत समझ चुका हूँ इतने बड़े जिले की कलेक्टर है वो मैं यहां नहीं था फिर भी उसने आप लोगों का पूरा ध्यान रखा बहुत लेट हो चुका है बेटा रिया अपनी नई जिन्दगी की शुरुआत करने जा रही है अब उसे भी जीने का हक है वो तेरी सुविधा से जिन्दगी नहीं जी सकती तूने तो हीरा खो दिया बेटा